हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि पावर पॉइंट में हम एनिमेशन कैसे लगाएं, पावर पॉइंट में एनिमेशन कैसे यूज़ करें। तो यहाँ पे आप किसी भी फ़ोटो में, किसी भी टेक्स्ट में एनिमेशन लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं लिखता हूँ power point, P O I N T, enter करते हैं तो हमने ये वर्ड लिखा है। इसके बाद हम एक इमेज ऐड कर लेते हैं। इंसर्ट पे जाते हैं, पिक्चर पे जाते हैं और एक इमेज ऐड करते हैं, क्योंकि हम टेक्स्ट पे और इमेज पे दोनों पे लगा के आपको समझा देते हैं। डेस्कटॉप पे जाते हैं, ये वाला फ़ोटो लेते हैं, इंसर्ट कर लेते हैं। तो ये फ़ोटो हमारा आ चुका है। अब हम इसे एनिमेट करेंगे। सबसे पहले हम इसे एनिमेट करेंगे, फिर इसे एनिमेट करेंगे। यहाँ पे क्लिक करके आप नया पेज ले सकते हो। मैं यहाँ पे लिखता हूँ जैसे कि thanks for watching, या कुछ और लिख सकते हैं। मैं लिखता हूँ यहाँ पे इंसर्ट पे जाता हूँ और T H N thanks for watching. अब बारी आती है एनिमेट करने की। तो सबसे पहले ध्यान रखना है आपको, जो चीज़ पहले एनिमेट करनी है पहले उस पर एनिमेशन लगाएं, फिर दूसरे पे, फिर तीसरे पे। पहले मैं चाहता हूँ कि पहले ये आए, फिर ये आए और फिर दूसरे पेज का ये ऑप्शन आए। तो इस पर क्लिक करते हैं हम, आपको मिलेगा एनिमेशन। इस पर आइए, ऐड एनिमेशन पे जाइए, आपको मिलेगा यहाँ पे मोर एंट्रेंस इफेक्ट। साइड करिए, एक पे क्लिक करें तो आपको दिखाएगा कि कैसा लगेगा ये। मैं बॉक्स क्लिक करता हूँ, देख सकते हो यहाँ पे ब्लाइंड, ऐसा आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। मैं बेसिक जूम करता हूँ, ओके करता हूँ। फिर ये करते हैं हम दूसरा। अब आपको ऐड एनिमेशन फिर से आना है और यहाँ पे मोर एंट्रेंस पे आके दूसरा एनिमेशन लेना है। मैं यहाँ पे नीचे की तरफ करके ये वाला करता हूँ, ओके करता हूँ। ऐसे इस पे आते हैं, इस पे क्लिक करते हैं, ऐड एनिमेशन पे आते हैं। आउट एनिमेशन भी सेम इसी तरीके से काम करता है। जैसे कि यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, इस पे क्लिक करता हूँ, ऐड एनिमेशन पे आके एग्जिट एनिमेशन, तो यहाँ पे पीक आउट है, प्लस है, यहाँ पे कई सारे हैं, ओके करिए। ऐसे ये वाला एंट्रेंस लगाता हूँ मैं, इस पर ऐड एनिमेशन पे आता हूँ, इस पे आता हूँ और यहाँ पे ये वाला लगा देता हूँ। इसमें एक और चीज़ है, जैसे कि ऐड एनिमेशन फिर से आते हैं हम, मोर, यहाँ पे ये वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा कि जब ये रहे तो क्या होए उसके अंदर, जैसे कि ये ग्लो करेगा, श्रिंक करेगा, ग्रो करेगा, यानी कि जब आएगा, यानी जब आएगा तो उसके बाद वो क्या होए, तो वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। मैं यहाँ पे स्पिन करता हूँ, ओके करता हूँ। इसके बाद इस पर क्लिक करता हूँ, ऐड पे आता हूँ, इस बार एग्जिट का लगा देता हूँ, तो एग्जिट में फ्लाई आउट लगा देता हूँ, तो ओके कर देते हैं। अब आप एनिमेट करके देख सकते हैं। तो मैंने एनिमेशन लगाया है स्टार्ट ऑन क्लिक, यानी जब हम क्लिक करेंगे तो एनिमेट करें। यहाँ से टाइम कर सकते हैं सेट। अब आप F5 press करें, इसे फुल स्क्रीन करें और एक एक बटन प्रेस करें माउस का या कीबोर्ड का। तो आप देख सकते हैं मैंने एक बटन पर मैंने एक बार बटन प्रेस करा, फिर दूसरी बार, फिर तीसरी बार, फिर चौथी बार, फिर पांचवी बार, फिर छठी बार, ये एग्जिट हो गया। तो आप ऐसे एनिमेशन लगा सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे ऐड एनिमेशन में जाके एक और है मोर मोशन पाथ, जैसे कि आप जैसे कि सर्कल में आप इसे कर सकते हो कि यहाँ पे आए या ऐड होए तो कैसे देखें, यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। तो शायद आप समझ गए होंगे। मैं फिर से F5 करके दिखाता हूँ आपको कैसा लगेगा। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।